हेलो गाइस, आप लोग कैसे हैं? हो बहुत बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, आप अगर WordPress यूज़ कर रहे हो, you need to know six major thing. ये छः चीज़ें आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है अगर आप WordPress यूज़ कर रहे हो। Before knowing this you should not use WordPress, क्योंकि WordPress की हर एक कंसेप्ट को आपको क्लियर रखना पड़ेगा। सो, पहला जो चीज़ है वो है WordPress dot com versus WordPress dot O R G. बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें कन्फ्यूजन होता है कि WordPress dot com and WordPress dot O R G दोनों एक है, but they are both different, वो दोनों ही अलग हैं गाइस। तो मैं आपको लैपटॉप की स्क्रीन पर यहाँ पर सर्च करके बताऊंगी कि कैसे WordPress dot com different है and WordPress dot O R G का क्या काम है, ये दोनों क्यों एक दूसरे से डिफरेंट है। नाम तो सेम है but why they are different. So first, first of all मैं यहाँ पर सर्च करो WordPress डॉट कॉम, ठीक है। आपने यहाँ पे WordPress डॉट कॉम सर्च किया तो गाइज जैसे ही आप WordPress डॉट कॉम सर्च करोगे तो आप देखोगे ये एक तरह से साइट यहाँ पे बनेगी, एक तरह से ये होस्टिंग है जो होस्टिंग और डोमेन प्रोवाइड करती है। आप यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ WordPress सर्च करो तो इसके रिगार्डिंग सबसे पहले जो website आती है वो WordPress डॉट कॉम की आती है और आप देख सकते हो यहाँ पे WordPress dot com build a site, sell your stuff, start a blog and more. और आप यहाँ पे देख पाओगे ये जो है create a site with WordPress dot com, you will get all of power of lightning fast secure manage WordPress hosting. मतलब ये WordPress dot com WordPress hosting provide करती है विथ WordPress विथ डोमेन, ठीक है। डोमेन के साथ साथ वो WordPress होस्टिंग प्रोवाइड करती है जहाँ पे आप WordPress की website बना सकते हो, ठीक है। ये WordPress डॉट कॉम है, ये फ्री नहीं है, ठीक है, ये फ्री बिल्कुल नहीं है। WordPress डॉट कॉम फ्री नहीं है जो WordPress होस्टिंग प्रोवाइड करती है। होप आपको क्लियर हो गया होगा कि WordPress डॉट कॉम है क्या। ओके, सिंपल भाषा में बोला जाए ये एक प्रकार की होस्टिंग है जो होस्टिंग प्रोवाइड करती है, जैसे कि गोडैडी करते हैं, Hostinger करता है, ब्लू होस्ट करता है, गेटर रख करता है, ए टू होस्टिंग करती है, ऐसे बहुत सारे होस्टिंग प्रोवाइडर है, उन्हीं की तरह ये भी है। अब यहाँ पर नए टैब में हम सर्च करते हैं WordPress, या अगर आप यहीं पे आओगे नीचे की ओर आओगे आप देख सकते हो WordPress डॉट ओ आर जी। तो आप देखोगे ये डाउनलोड WordPress डॉट ओ आर जी, मतलब आप WordPress डाउनलोड कर सकते हो, बट इसके साथ आप पढ़ो download WordPress today and get started on creating your website with one of the most powerful, popular and customizable platform in the world. मतलब आप यहाँ पर एक तरह से WordPress को इंस्टॉल करके किसी दूसरे प्लेटफॉर्म पे, वो हो सकता है चाहे आप किसी होस्टिंग पे या किसी सर्वर पे जाकर के इसे वहाँ पर इंटीग्रेट करोगे और WordPress पे वेबसाइट बना पाओगे। ठीक है, आप यहाँ पे ये भी नीचे वाली पढ़ो, WordPress dot O R G blog tool publishing platform and C M S. ये एक तरह से कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम है जो फ्री ओपन सोर्स है सबके लिए। आप यहाँ पर फ्री में वेबसाइट बना सकते हो। ठीक है, ये आप देखो, तो जो मोस्टली हम यूज़ करते हैं वो WordPress डॉट ओ आर जी करते हैं। ओके गाइज, तो हम जो वेबसाइट बनाते हैं, जो हम फ्री में सारी चीज़ें करते हैं अपनी वेबसाइट बनाने के लिए, वो होती है WordPress dot O R G. Clear हो गया होगा गाइज। WordPress डॉट कॉम एक होस्टिंग प्रोवाइडर है, WordPress डॉट ओ आर जी एक तरह का सिस्टम है या प्लेटफॉर्म है जहां आप एक वेबसाइट बनाते हो बिल्कुल फ्री में, लाइक ओपन सोर्स है एवरी एवरी वन, वो चाहे डेवलपर हो, चाहे वो यूज़र हो, कस्टमर हो, किसी टाइप का भी वो यूज़र क्यों ना हो, वो फ्री में वेबसाइट बना सकता है। ओके गाइस, ये क्लियर हो चुका होगा। अब दूसरा पॉइंट बात आती है कि WordPress drag and drop feature देता है, लाइक ड्रैग एंड ड्रॉप है, हम ड्रैग एंड ड्रॉप से वेबसाइट बना सकते हैं। गाइस पहली बात तो क्लियर कर लो, WordPress एक तरह का सिस्टम है, प्लेटफॉर्म जहाँ आप वेबसाइट बनाते हो। बट आप ये बोलोगे कि WordPress drag and drop करता है और वेबसाइट बनाता है, नहीं, बिल्कुल नहीं। यहाँ पे उनकी थर्ड पार्टी सिस्टम है, सिस्टम यानी कि प्लगइन ऐड होती है और third plugin, third party plugin के थ्रू ड्रैग एंड ड्रॉप से वेबसाइट बनती है, उसे बोलते हैं वेबसाइट बिल्डर। अब वेबसाइट बिल्डर एलिमेंटर के थ्रू होता है। वेबसाइट बिल्डर एक एलिमेंटर है जिससे आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके वेबसाइट बना सकते हो पेज पर। ओके, एंड दूसरा जो होता है वो डब्ल्यू पी बेकरी होता है। ठीक है, इसी तरह गुटेनबर्ग भी एक एडिटर है जहां आप ड्रैग एंड ड्रॉप से वेबसाइट बनाते हो। But WordPress is not a drag and drop, clear कर लीजिए। ठीक है, आपको क्लियर होगा कि WordPress ड्रैग एंड ड्रॉप नहीं है, यहाँ थर्ड पार्टी प्लगइन इंस्टॉल होती है लाइक एलिमेंटर और डब्ल्यू पी बेकरी और गुटेनबर्ग, जहाँ से आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके वेबसाइट बनाते हो। तीसरा बात आता है जो बहुत लोग नहीं केयर करते हैं, वो होती है सिक्योरिटी। WordPress पे सिक्योरिटी बहुत बहुत ज़्यादा हाई होता है, लाइक आपको सिक्योरिटी बहुत ही कम मिलती है यहाँ पे। अगर किसी ने भी आपकी एडमिन आईडी पा गई और उसका पासवर्ड पा गई तो वो आपकी वेबसाइट को बिल्कुल हैक कर लेगा और वो उसकी सिक्योरिटी बिल्कुल ही नहीं रहेगी। ओके गाइस, बहुत ज़्यादा ही अनसिक्योर होता है क्योंकि यहाँ पे आपको वैसे प्लगइन्स नहीं मिल पाते। बट गाइज अगर आप ये प्लगइन यूज़ करते हो जो वर्डफेंस है, WordPress Security Plugin, अगर ये आप यूज़ करते हो गाइज तो आपको 100% फ्री में सिक्योरिटी मिलती है। क्योंकि अगर आप Security Plugin यूज़ नहीं कर रहे हो, your WordPress website is unsecure. ठीक है गाइज, तो आपको वर्डफेंस प्लगइन यूज़ करनी है टोटली सिक्योर करने के लिए अपनी वेबसाइट को, और ये बिल्कुल फ्री है। ठीक है, आप इसको यूज़ कर सकते हो। ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, आप ऐसा बिल्कुल मत सोचना। मैं अपना एक एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रही हूँ, वो वो सारी चीज़ें शेयर कर रही हूँ जो एक wordpress website बनाने के पहले आपको पता होना चाहिए। अब चौथा आता है बात, वो होता है Truename Domain. आप कभी भी wordpress website बनाने जा रहे हो गाइस, तो आपका ये कभी भी किसी टाइप का भी website बनाने जा रहे हो तो आपको Truename Domain लेना है। जैसे कि अगर अगर आप ज्वेलरी शॉप में काम कर रहे हो, ज्वेलरी निश पे काम कर रहे हो जहाँ पे एसेसरीज आ रही है, तो आपको कुछ वैसे ही रिगार्डिंग एसेसरीज रिगार्डिंग आपको वहाँ पे डोमेन रखनी है। लाइक like, आप ले सकते हो your jewellery dot com, like your ऐसा टाइप का कुछ नाम रख सकते हो जो ज्वेलरी को ही डिफाइन करे, उस निश को ही डिफाइन करे। मतलब Truename Domain होने चाहिए जो और गूगल पे या सर्च इंजन किसी भी जब एसईओ करोगे तो वहाँ ऑथेंटिसिटी बिल्ड होती है, और कभी भी कोई भी आपकी निश के रिगार्डिंग कोई सर्च करेगा तो आपका डोमेन के वजह से, आपके डोमेन की वजह से आपका पेज, आपकी website रैंक करती है। ये बहुत लोगों को नहीं पता है, वो सिर्फ डोमेन अपने नाम के थ्रू अपने ब्रांड जैसा भी सोचते हो वो ले लेते हैं, बट इसके पीछे बहुत ही बड़ा रीज़न है। अगर आप ट्रू नेम ट्रू नेम लेते हो और अपने बिजनेस के रिगार्डिंग अपने निश के अकॉर्डिंग लेते हो अपने डोमेन नेम, तो बहुत बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है जब आप उसके ऊपर एसईओ करते हो, जब आप उसे अपनी website को लॉन्च करते हो वेब सर्वर पे, तो वो बहुत ज़्यादा ऑथेंटिसिटी बिल्ड करता है और यूज़र को भी बहुत ही आई कैची एंड कन्विंसिंग लगता है। ठीक है गाइस, तो होप आपको समझ में आया। उसी जैसे फ्लिपकार्ट कब देखो, फ्लिपकार्ट ने कार्ट क्यों रखा? कार्ट मीन्स होता है कि आप अपने किसी भी प्रोडक्ट को बाय करने जा रहे हो, ठीक है, एक्टिव कार्ट करते हैं ना, तो ऐसा ही कुछ नाम उसने रखा क्योंकि जेन्युइन था, ठीक है ना। तो कुछ वैसा ही आप नाम रखो गाइस। जैसे कि अगर मुझे अपने प्लेटफॉर्म पे काम करना, सोशल मीडिया पे काम करना है, तो ऐसे बहुत सारे, बहुत सोचते हैं कि डॉट कॉम ही डोमेन होता है, ऐसे सौ डोमेन नेम होते हैं, एक्सटेंशन नेम होते हैं, जैसे कि dot X Y Z, dot media, dot O R G, dot फिर बहुत सारे ऐसे होते हैं, लाइक शॉप होते हैं, डॉट मीडिया होता है, और बहुत सारे ऐसे ढेरों सौ एक्सटेंशन होते हैं। तो आप किसी भी अपने निश के अकॉर्डिंग किसी भी एक्सटेंशन को ले सकते हो गाइस। उन एक्सटेंशन का भी बहुत ही हाई वॉल्यूम होता है, आप नहीं जानते हो but you should aware about it कि सिर्फ डॉट कॉम डोमेन ही नहीं होता है, ठीक है। तो ऐसा जेन्युइन आपको डोमेन लेना है गाइस, ओके। बात आती है पांचवें नंबर की। पांचवी थिंग्स क्या है, आपको WordPress से कोई भी Official Support नहीं मिलता है। ये आपको अवेयर होना पड़ेगा कि जब आप WordPress सीख रहे हो, WordPress जब आप WordPress यूज़ कर रहे हो अपनी website के लिए, तो आपको Official Support नहीं मिलता है, ना ही कॉल का, ना ही चैट का, ऐसे कोई भी सपोर्ट आपको नहीं मिलती है। बस उनकी website पे किसी भी रिगार्डिंग वो प्रॉब्लम आ रही है, प्रॉब्लम को आप सर्च करते हो तो वहाँ पे एक तरह से दिए गए उन्हीं के उन्हीं के टीम के द्वारा दिए गए कुछ आंसर्स होते हो, उनको आप रीड करके अपने सॉल्व किया तो किया, बट वहाँ पे ऐसा कोई सपोर्ट नहीं मिलता है क्योंकि वो ओपन सोर्स है ना, इसीलिए वहाँ पे कभी भी ट्वेंटी फोर सेवन सपोर्ट, कोई कॉल चैट कभी नहीं मिलता। हाँ, अगर आप होस्टिंग यूज़ कर रहे हो तो होस्टिंग से हेल्प ले सकते हो होस्टिंग के रिगार्डिंग, बट WordPress भी कोई ऐसा सपोर्ट नहीं है। अब आते हैं सिक्स पॉइंट, वो है Daily Backup. गाइज आपको हमेशा जो है अपने बैकअप को अपडेट रखना है। अब बैकअप के लिए आप क्लाउड बैकअप यूज़ कर सकते हो। क्लाउड बैकअप आप यहाँ पे सर्च करो अपने यहाँ पे क्लाउड बैकअप, तो आपको यहाँ पे ढेरों प्लगइन्स मिल जाएंगे जिन्हें आप यूज़ कर सकते हो। जैसे अपड्राफ्ट प्लस है, इसको आप Daily Backup के रूप में एक्टिवेट रखना होगा। जेट जेट पैक है एंड बैकअपली है एंड डब्ल्यू पी विविड है। तो ये दो तीन ऐसे अच्छे अच्छे प्लग प्लगइन है जिसके लिए आप बैकअप को यूज़ कर सकते हो, बैकअप बैकअप के लिए इन्हें यूज़ कर सकते हो। जैसे कि मैं पर्सनली अपड्राफ्ट प्लस को यूज़ करती हूँ। आप यहाँ पर Daily Backup लगा सकते हो, क्योंकि अगर बाई चांस अगर आपकी वेबसाइट लॉस हो जाती है या डाउनफॉल में चल जाती है, अगर आपके पास बैकअप रहेगा तो आप सारी चीज़ें रिस्टोर कर लोगे, अगर नहीं रहेगा तो आपकी सारी मेहनत पानी में चल जाएगी। तो कुछ हो या ना हो, सबसे पहले आप अपनी बैकअप को सबसे पहले करो। अपनी बैकअप को जल्द से जल्द अपनी वेबसाइट के बैकअप को डेली अपडेट्स में रखो ताकि बैकअप आपको मिलते रहें और आप जो भी चीज़ काम करें वो करते रहो। ठीक है गाइस, वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके गाइस, तो आप इन्हें यूज़ कर सकते हो ये सारे प्लगइन को। सो गाइस ये सिक्स जो थिंग्स थे, ये सारे सिक्स टिप्स थी या आप सिक्स ये इंपॉर्टेंट एंड मेजर थिंग्स जो आपको पता चला। गाइज ये कैसा लगा मुझे कमेंट बताना। क्या आपको इन सिक्स में से कुछ पता था? आप बता सकते हो नीचे कि मुझे ये पॉइंट पता था। तो मैं सो गाइज आपको वीडियो कैसा लगा, हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ कमेंट करना, और गाइज अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो सब्सक्राइब कर दो, बेल नोटिफिकेशन को हिट कर दो गाइज। और आपको नए नए वीडियोस अगर चाहिए तो बेल नोटिफिकेशन जल्द से जल्द हिट करो, उसको तोड़ो फोड़ो मैं नहीं जानती, आपको हिट करना है ताकि आपको नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें और आप इसी तरह के यूज़फुल इन्फॉर्मेशन वीडियोस के लिए आप अपडेट रहो और हमेशा अपनी update up to date knowledge के थ्रू अपनी wordpress website को डिज़ाइन करो, डेवलप करो और लोगों को भी हेल्प करो और अपने clients की भी वेबसाइट को बहुत ही सिक्योर बनाओ। गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में। Till then thank you so much and bye.